गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल virtuous में। मैं Dhruv Dhankar, former S B I P O, आज आप लोगों के लिए एक छोटा सा सेशन लेकर आया हूँ। सेशन है उन स्टूडेंट्स के लिए जो इस साल के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, इस साल के रिक्रूटमेंट्स को टारगेट कर रहे हैं। काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो पिछले कुछ महीनों से प्रिपरेशन करते आ रहे हैं, कुछ नए स्टूडेंट्स हैं, बिगिनर्स हैं। दोनों के लिए ही मैं कुछ पॉइंट्स बताऊंगा रिगार्डिंग Reasoning प्रिपरेशन की। Reasoning के लिए आपको किस तरह से अपनी स्ट्रैटेजी बनानी है, किस तरह से आपको प्रिपेयर करना है, क्या-क्या जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, जो जनरल पॉइंट्स है, सभी फॉलो जो कर सकते हैं वो मैं यहाँ पे शेयर करूँगा। ठीक है, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि Reasoning में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या रहती है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, जैसे कि जो ऑलरेडी प्रिपेयर कर रहे हैं उन सभी को पता है कि पजल्स सिटिंग अरेंजमेंट सबसे बड़ा रोल प्ले करता है, चाहे वो प्रीलिम्स में रहे चाहे वो मेंस में हो। अभी के लिए क्योंकि मैं इनिशियल स्ट्रैटेजी की बात कर रहा हूँ तो मेरा जो मेन फोकस रहेगा वो प्रीलिम्स पे रहेगा, फेज़ वन पे रहेगा। पजल सिटिंग अरेंजमेंट्स के लिए मेरा सजेशन बहुत क्लियर कट है। तीन सोर्सेज मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहला सोर्स है हमारी जो लाइव सेशंस चल रहे हैं, लाइव क्लासेस जो चल रहे हैं। अभी मैंने एक तारीख से ही एक नया कोर्स स्टार्ट किया है for S B I clerk and L I C W को टारगेट करते हुए। यहाँ से आप डेली प्रैक्टिस कर सकते हैं। यहाँ पर मैं जनरली तीन सेट्स आपको सॉल्व करवाऊंगा, तो तीन सेट्स आपको सीधे सीधे यहाँ से मिलेंगे। दूसरा सजेशन जो मैं दूंगा आपको वो टेस्ट सीरीज के रिगार्डिंग रहेगा, और टेस्ट सीरीज में मैं प्रैक्टिस मॉक की टेस्ट सीरीज आपको सजेस्ट करता हूँ, तो ये आप परचेज कर सकते हैं। यहाँ से भी मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि तीन से चार सेट्स आप यहाँ पर भी सॉल्व करें ही करें। ठीक है, और तीसरा सजेशन रहेगा मेरी जो Reasoning For Pre नाम से एक प्लेलिस्ट है, जहां पर प्रैक्टिस का बहुत सारा कंटेंट आपको मिलेगा। यहाँ से आप डेली तीन से चार सेट्स सॉल्व करेंगे। तो इन टोटल अगर हम बात करें तो राउंड अबाउट टेन सेट्स आ जाते हैं। दस सेट्स आपको रोजाना सॉल्व करने हैं पजल्स और सिटिंग अरेंजमेंट। ठीक है, मैंने आपको सोर्स भी बता दिए हैं, टोटल नंबर कितना रहेगा ये भी बता दिया है, ये पजल सिटिंग अरेंजमेंट्स के लिए है। अब बाकी मिसलिनियस टॉपिक्स की अगर हम बात करें, इनके लिए भी प्रैक्टिस रहेगा। तो यही तीन सोर्स फिर से मैं रिपीट करूंगा, live sessions, test series and Reasoning for prelims की जो ये प्लेलिस्ट है, और ये प्लेलिस्ट का लिंक मैं नीचे आपको प्रोवाइड भी कर दूंगा, आप जाके देख सकते हैं। और लाइव सेशंस आप रेगुलरली फॉलो कर सकते हैं। लाइव सेशंस का मैं आपको टाइमिंग बता देता हूँ, एट पी एम पे डेली ये क्लासेस मैं कंडक्ट करवा रहा हूँ। राउंड अबाउट एक घंटे की, वन आवर की ये क्लास रहती है, जहाँ पर पाँच सेट्स हम डेली, पाँच से छः सेट्स डेली हम सॉल्व करेंगे, और मंडे टू सैटरडे ये क्लासेस रहेंगी। ठीक है, अब टेस्ट सीरीज से आप इसी तरीके से मिसलिनियस जो टॉपिक्स रहते हैं जिनमें आपके सिलोजिज्म रहता है इंपॉर्टेंट टॉपिक, कोडिंग डिकोडिंग रहता है important topic, inequality important topic रहता है, और सीरीज आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है। इनसे भी आप डेली प्रैक्टिस करेंगे through live sessions. Live sessions में दो सेट्स डेली रहेंगे। टेस्ट सीरीज से भी यही दो से तीन सेट्स आप निकालेंगे। और Reasoning For Pre की जो Playlist है, वहाँ से भी आप दो से तीन सेट्स डेली बनाएंगे। तो ये आपका Reasoning का रूटीन रहना चाहिए डेली का भी आने वाले कुछ समय तक के लिए। ये प्रीलिम्स के लिए मैं मेन बता रहा हूँ, अभी मेंस के लिए हम बात नहीं करेंगे। अभी उन स्टूडेंट्स के लिए जो जस्ट अभी प्रिपरेशन स्टार्ट कर रहे हैं, अब अभी नए रिक्रूटमेंट के लिए फोकस कर रहे हैं, तो पहले प्रीलिम्स पे आप कुछ दिन फोकस करेंगे, फिर साथ में हम मेंस के लिए भी कैसे प्रिपेयर करना है, कहाँ से करना है, ये भी मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। अब इसके अलावा दो तीन चीज़ों का और हमें ध्यान रखना है, वो माइंडसेट मैं बता देता हूँ। बिगिनर्स और जो कुछ टाइम से कर रहे हैं दोनों के लिए मैं अलग से बताऊंगा। सबसे पहले बिगिनर्स के लिए बात कर लेते हैं जिन्होंने जस्ट अभी प्रिपरेशन स्टार्ट की है, तो उनके लिए फोकस पॉइंट्स क्या रहने चाहिए। उनके लिए सबसे पहला फोकस पॉइंट रहना चाहिए कि पहले वो सभी टॉपिक्स से यूज टू हो, सभी टाइप्स की पजल, सभी सिटिंग अरेंजमेंट से यूज टू हो। तो पहले पंद्रह से बीस दिन आपका टारगेट रहना चाहिए कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस आप करें, आपको पता चले कि किस तरह के सवाल पूछे जाते हैं। तो इसमें आप टाइम का फैक्टर अभी मत आने दीजिए अपनी प्रिपरेशन के अंदर, अपनी प्रैक्टिस के अंदर अभी टाइम के बारे में मत सोचिएगा। अभी आपका टारगेट सिर्फ यही रहना चाहिए कि मैं पहले अटेम्प्ट में ही क्वेश्चन को समझूं और समझ के उसे सॉल्व करने की कोशिश करूं। अभी टाइम के बारे में हमें बिल्कुल नहीं सोचना है इन बातों का। और एक और चीज़ का ये ध्यान रखना है कि जल्दबाजी हमें नहीं करनी। जो सिली मिस्टेक्स होती है ना, देखिए प्री में क्वेश्चंस तो सॉल्व हो जाते हैं, इंपॉर्टेंट चीज़ रहती है कि टाइम के अंदर करना, और जल्दी करने के चक्कर में जो सबसे बड़ा दुश्मन हमारा रहता है, जो सबसे biggest enemy is always are silly mistakes, तो इनको हमें अवॉइड करना है। ये कैसे अवॉइड होती है कि सर स्टार्टिंग से ही आपके प्रैक्टिस में ये ना आए, ये आपकी हैबिट नहीं बननी चाहिए। तो इसका स्टार्टिंग से हमें ध्यान रखना है। तो इन चीज़ों का थोड़ा ध्यान रखिए, टाइम के बारे में मत सोचिएगा। और जब भी आप लाइव सेशन अटेंड करें, आप बिगिनर हैं और बाकी लोगों को देखें कि यार इन्होंने तो बहुत जल्दी कर दिया, हमें तो इतना टाइम लग गया सर, हमें तो बहुत टाइम लगता है, तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं। वो इतना जल्दी इसलिए कर पा रहे हैं क्योंकि उनको कई महीने हो चुके हैं प्रिपरेशन करते हुए। जब आपको भी कई महीने हो जाएंगे प्रैक्टिस करते हुए, सेशंस अच्छे से लगाते हुए, मॉक टेस्ट देते हुए, टेस्ट सीरीज से प्रैक्टिस करते हुए, प्लेलिस्ट से प्रैक्टिस करते हुए, तो आप भी वो टाइम बहुत आराम से अचीव कर लेंगे। ऐसा कुछ भी नहीं है। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप कंसिस्टेंट रहें। ये मैं अपने सभी स्टूडेंट्स को बोलता हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर रहता है बैंक या किसी भी इंश्योरेंस एग्जाम्स को निकालने के लिए। Consistency is always the key, remember this. हमें कंसिस्टेंट रहना अपने रूटीन के साथ, ब्रेक्स नहीं लेने किसी भी तरह के। संडे भी हमारे लिए ब्रेक डे नहीं रहेगा, ऑल्दो मेरे लिए संडे ब्रेक डे रहता है, पर आप लोगों के लिए संडे ब्रेक डे नहीं रहेगा। अब काफ़ी लोग ये जानना चाहेंगे कि सर हम बिगिनर नहीं है, कुछ महीनों से प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो हमारी स्ट्रैटेजी क्या रहनी चाहिए। तो आपको भी इतना ही प्रैक्टिस करना है, but with time, with time जो भी प्रैक्टिस रहे, चाहे लाइव सेशंस रहे, चाहे आपकी टेस्ट सीरीज से प्रैक्टिस रहे, चाहे आपकी प्लेलिस्ट से प्रैक्टिस रहे, सभी के सभी टाइम बेस्ड रहेगी। टाइम के अंदर हमें सॉल्व करने की कोशिश कर रही है। और क्योंकि जो कुछ टाइम से कर रहे हैं उनको मैं सजेस्ट करूंगा अभी से मॉक टेस्ट देना स्टार्ट कर दीजिए। वीक में आपको कितने मॉक टेस्ट देने हैं ये भी मैं बता देता हूँ। एटलीस्ट अभी स्टार्टिंग के स्टार्टिंग के कुछ टाइम तक वीक में आपको दो मॉक्स निकालने हैं, और मॉक्स जब आप देना पूरी तरीके से आपको मॉक्स देने हैं।
ऐसे नहीं कि सबमिट करके फिर कर रहे हैं, नहीं, दो मॉक्स ही जो मैं बता रहा हूँ हफ्ते में, जब भी आप डिसाइड कर लीजिएगा, संडे को दोनों मॉक्स दे सकते हैं, एक सुबह और एक शाम को। संडे क्योंकि फ्री डे रहेगा, उस दिन कोई क्लासेस नहीं रहती, तो संडे को आप इसको सेट कर सकते हैं इस टाइम को कि संडे को मुझे दो मॉक्स देने हैं और उन मॉक्स का प्रॉपर एनालिसिस। एनालिसिस का मतलब क्या रहता है? एनालिसिस मतलब कहाँ कहाँ हमसे गलती हुई, कहाँ कहाँ हमने सही किया। सही करने में ये भी बताया जाता है आपके टेस्ट सीरीज में कि बाकी लोगों ने कितना टाइम लिया और आपने कितना टाइम लिया। इससे आपको पता, आप आइडेंटिफाई कर पाते हैं कि कौन से हमारे स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स है, कौन से वीक पॉइंट्स है, जिससे वीक पॉइंट्स पे हम और अच्छे से काम कर सकें। तो ये मेरा सजेशन रहेगा उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो इस साल के रिक्रूटमेंट को टारगेट कर रहे हैं। Reasoning के लिए कैसे प्रिपेयर किया जाए, इसका एक ब्रीफ सा सेशन, एक छोटे में मैंने आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट जनरल पॉइंट्स यहाँ पर शेयर किए। अब इसी तरह का सेशन मैं सिंह सर से भी कहूँगा, उनसे भी रिक्वेस्ट करूँगा कि वो भी आपके लिए एक ऐसा सेशन डालें जिससे कि आपको पता चले कि क्वांट्स की प्रिपरेशन कैसे करनी चाहिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, लाइव सेशंस को रेगुलरली अटेंड कीजिए। अगर आप अभी मेंस के लिए अपीयर होने वाले हैं तो मेंस के लिए भी कोर्सेज काफ़ी टाइम से चल रहे हैं, वो क्लासेस भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, वो कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। सभी कंटेंट हमारा बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो कहीं पर भी कोई एनरोलमेंट, कोई पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं। तो चलिए दोस्तों, आज के सेशन में इतना ही। Now that's all for today session. Take care.